नमस्का दोस्तों मैं हूँ आर्ति प्रजापती यूटूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ दोस्तों अमारे यहां युजिस्टिनाइट पिपर बन पिपर टु साइकोलोजी की प्रिपरेजन कराई जा रही है आज का जो अमारा युणिट है वो पिपर बन का है तो आज हम देखने वाला यह डाटा इंडर्प्रेटेशन के बारे में और वो भी 29 सब्टेमबर 2020 को पुछा गया है यह डाटा इंडर्प्रेटेशन के क्विश्टन तो चले दोस्तों देर ना करते हैं वीडियो को लाइक कर दीजी अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजी ताकि उनकी भी हेल्प हो जाए और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे ताकि इस चैनल पर जो भी वीडियो डाले जाते हैं उसकी नोटिफिकेशन आपको टाइम प सारी दर्सा गई तालिका में दिये गए आzkडों के आधार पर प्रश्णों के उत्तर दे तो यहां पर दीकिए यह एस्पिताल किसी सहर के तीन इस्पिताल है उसकी बात की गए और यहां पर उसे पात दूस ediyorum हो की संखिया रोग्यों की संखिया दी गई क्यों चलते हैंiest प्रतिसत कंदीजंत करने हुगा के हर अस्पिताल के दर्दी को निकाल लेंगे तो चले देख लेते हैं कि टोटल अस्पिताल के कितने दर्दी होते हैं चले सबसे पहले बात करते हैं अस्पिताल की बात करते हैं तो यहां पर आपको क्या करना होगे सभी दर्दी योगा यहां पर योग करना होगा तो 0000 तो यहां पर आपके आगे 0, 2 प्लस 5, 7, 7, 7, 8, यहां पर 3 प्लस 6, 9, 9 प्लस 7, 16, 16, 16, 18, तो यह मिल गए आपके कह के, आप देखते खा की बात करते, तो खा में कितने दर्दी हैं, उसके बारे में देख लेता, तो 0 प्लस 0 प्लस 0, 0, तो यहां पर आगे 0, चार प्लस पांच नो नो प्लस जिरो जिरो प्लस नो प्लस दो ग्यारा यहां पर बना गए यहां पर बना गए यहां पर बना गए यहां पर हमें कितने मिले चौती सो दस मिले अब देखते हैं घह की बारी आती तो घह में देख लीजे 0 0 0 0 तो यहां पर आपके आ गए 0 उसके बाद देखते हैं 6 5 11 11 प्लस 0 0 और 11 प्लस 3 कितने होगे 14 तो यहां पर आ गए 4 तो यहां पर हम रख देते हैं 1 1 प्लस 3 कितने होगे 4 4 प्लस 9 कितने होगे 13 13 प्लस 1 14 14 प्लस 6 20 कहीं यहां पर सुन यहां पर आ गए 2 2 प्लस 1 थ्री 3 प्लस 2 5 तो यहां पर आपके घख के कितने मिले 5,040 अब देखे दोस्तों यहां पर हमीं क्या करना है मधू में इसे पिडित रोगी की संख्या निकालनी होगी तो मधु में के दर्दी कहा पर है यहाँ पर है तो उनके टोटल हमें यहाँ पर से निकालनी पड़ेगी तो यहाँ पर हम निकाल लेते हैं उनकी टोटल तो यहाँ पर देगे 0 प्लस 0 प्लस 0 तो यहाँ पर आगए 0 यहाँ पर 5, 5, 5 प्लस 5, 10, 10 प्लस 5, कितनी हुए 15, तो यहाँ पर 5, यहाँ पर आ गए 1, 1 प्लस 6, 7, 7 प्लस 3, 10, 10 प्लस 9, 19, 19 को यहाँ पर 9, और यहाँ पर आ गए 1, ओके, तो 1 प्लस 1, 2, 2 प्लस 1, कितनी हुए 3, तो यह मिल गए दोस्तों हमें मधु में इसे पेड़ी त निकालनी में ना अस्पतल सभी डूटल करी हमने सिर्व कच चा ऑस्पतल और सब्सक्राइका हुआ की है的人 इन तीनों का सम चाुड़ना होगा तो हैं यहां हम पर निकाल लेखे एंधाराज्य फ्लस 3 प्लस 3410 प्लस 5040 यहां पर हम उनका क्या करते हैं सम निकाल लेते हैं तब जाकर हमें टोटल मिलेगा तो दीखें 0 0 0 तो यहां पर लिख देते 0 8 प्लस 1 नो 9 प्लस 4 तेरा यहां पर 3 यहां पर 1 8 प्लस 1 नो 9 प्लस 4 तेरा तेरा प्लस 0 तो यहां पर 13 का यहां पर 3 आ जाएगा यहां पर आ गए 1 1 प्लस 1 टू 2 प्लस 3 फाइव 5 प्लस 5 कितने हुए 10 तो यहां पर हमें टोटल जो भी अस्पताल है 3 अस्पताल उनके टोटल दर्दी कितने मिले 10,330 अब देखिए हमें प्रतिसत निकालना है न तो हमें 10,330 में से कितने प्रतिसत मदु में वाले दर्दी है यह निकालना होगा न तो हमें क्या करना पड़ेगा कि जिनका प्रतिसत निकालना है जिनका उनको हम रख देंगे उपर के वर यानि कि 49,50 जो मदु में क्या प्रतिसत हमें निकालना हैं मदु में वाले दर्दी के तो यहां पर हमने क्या किया उनको उपर की वर रख दिया और टोटल जो है दर्दी उसको हम रख देंगे नीचे की वर तो 10,330 और यहां पर हम कर देंगे इन 200 जब प्रतिसत अकेले निकालना हैं तो इस कुछी गई नहीं है अब जितना कटता है काट दीजिए जिरो से जिरो कट गया अब देखे क्या होता है यहां पर तो यहां पर 395 इंटू हंड्रेट करें तो कितने होंगे 49500 ना 49500 हो गए और नीचे की वर कितने रहें 101033 अब देखें इनको हमें क्या करना होगा इनका भाग करना है तो चले 49500 बटे 1033 अब देखें यहां पर आपको क्या फॉर्मूला यूज करना है दूस्तों इजी तरीके से बता रही हूं तो देखें यहां पर एक है तो 4 अंकरों तक मिल रहें तो तीन हजा नो सोपचास बिल रहे तो आप इसे सोचे की 1000 को हम कितने तक यह पर तीन से गुना करते तो हमें 3000 मिलता है अब देखें 1000 को चार से गुना करेंगे तो चार अजार ओजाएंगा तो यहां पर पीछे 33 है तो तीन से ही गुना होगा ना 4 से अगर गुना करते हैं तो 4000 प्लस यहां पर हमें संख्या मिलेगी तो हमें 4000 से कम संख्या चाहिए तो हम यहां पर इस तरीके से अनुमान लगा कर भी इस तरीके से पेशन को स्वाल फटावट से कर सकते तो 1033 को हम 3 से इंटू करें तो 3 3 9 3 3 9 और 0 3 0 और 1 3 3 ओके तो यह मिल गया 3099 तो एक जात यह तीस 3 133 को 3 से गुना करेंगे तो कितने मिले 3 1399 ओके अब देखे चले इनका माइनस कर दीजिए तो 0 में से नो जाएगा तो यहां पर 0 में से नो जाएगा नहीं इसलिए यहां पर हम क्या करते हैं 10 लगा लेते 10 में से नो जाएगा तो एक रहेगा यहां पर 4 आ जाएगा 14 में से नो जाएगा तो कितने रहेंगे पांच रहेंगे और यहां पर आ गए दोस्तों आपके आठ तो यहां पर आठ को उतार लिया 3 में से 3 जाएगे तो 0 अब देखें यहाँ पर कितने 821 बन है ना तो यहाँ पर तो ज्यादा संख्याय है तो अब हमें क्या करना है इस 0 को नीचे उता लेना है अब फिर से वही फार्मुला उसकी जहे कि 1,000 को कितने से गुणा करेंगे तो 8,000 मिलता है तो 8 से गुणा करते तो हमें 8000, मिलता है न, तो हमें यहाँ पर 1033 को आट से गुना कर दिजिए, 8-3, 24, यहाँ पर 2 आ गए, 8-3, 24, 24, 2, 26, यहाँ पर 2 आ गए, यहाँ पर 0,08,0 हो जाएगे, और 2 यहाँ पर उता जाएगे, अब देखे आठ एक आठ ओके तो यहां से हमें अंसर मिल गया 82 चौशट तो यहां से हमें अंसर मिल गया 8 तो एक जाहत एटीश को आठ से इन्टू गुना करते हैं तो यहां पर बैया आसी चौशट अब देखे दोस्तों आगे अगर आपको कोई प्रासेस नहीं करने तो वाला है वह मारा यूत्र मुलने के लगतांसर दिया हूँ तो आपको पॉइंट के बाद आगे रोसे मैंवा अगर जे लिए 7ho 5 यहां पर अमरी तो अगर यहां पर कहीं भी вीए आड़स दिया हुआ यहां पर सबसे कम सुचित रोग के रोगियों की बात की गई और अवसत संख्या पूची गई पहले हमें क्या करना पड़ेगा यहां पर हमें सभी रोग जो है उसकी आपको क्या करना होगा calculation बताना करना होगा कि सभी अस्पतालों में कितने कितने कुण से रोग के रोगी है तो यहां पर देखिए हमने मधु मेकी तो निकाली हुई थी है ना तो आपको फिर से नहीं निकालनी होगी वहां से ही आप उसकी आंकड़े ले सकते तो मधु मेक कितनी मिले थे 49-50 मिले थे तो हम यहां पर फिर से कलक्लेशन नहीं करेंगे और यहां पर ऐसे ही रखतेंगे 49-59 क्योंकि यजी से net के एक्जाम में जब जाएंगे तो इस तरह के से बारी बारी से आपको calculation नहीं करनी है चले 0, 0, 0 तो यहाँ पर आ गए आपकी 0 यहाँ पर 2, 4 कितने हुए 6, 6, 6, 12 12 का यहाँ यहाँ पर 2 यहाँ पर 1, 3, 1, 4, 4, 2, 6 6 plus 3 कितने हुए है 9 उसके बाद देखते हैं तो यहाँ पर देखे एसे छोटे बच्चों की तरह हमें calculation नहीं करनी चाहिए लेकिन जिन बच्चों को नहीं पता चल रहा है इसके लिए मैं यहाँ पर एसे calculation कर रहे है वहना आप एसे ही यहाँ पर देख सकते हैं कि 1400 plus 700 कितने होंगे 1200 plus 1200 कितने होंगे 442 होंगे है ना 42 होंगे 42 होंगे तो यहाँ पर आपको ऐसे ही मिल जाता है कि यह 42 हो गया फिर यहाँ पर पर देख सकते हैं 210 plus 420 तो कितने होंगे 430 और 630 630 plus 630 कितने होंगे 660, 612, 1260 हो जाएगे तो यहाँ पर आपका अंसर क्या हो गया 1260 इस तरीके से फटाफट से कैलकुलेशन करने की आदत डालने चाहिए चले अब देखे यहाँ पर क्या बतायागा है कि सबसे कम सुचित रोग तो यहाँ पर सबसे कम कौन से रोगी है तो रदे घात वाले जो रोगी है वो सबसे कम है अब देखे इसके अउसर आपको निकालना है तो यहाँ पर देखे 920 आपको टोटल मिले है रदे रोग के दर्दी होगी अब देखे कितने अस्पताल के होकर है तो एक तो तीन है ना तो हम तीन से इसे क्या करेंगे डिवाइडेट करेंगे तो 920 divided 3 तो देखे 3 3 9 यहां पर 0 आ गई उपर से उतालो 2 अब देखे यहां पर ज्यादा है तो उपर से उतालो 0 यहां पर 0 रखना पड़ेगा क्यों कि यहां पर आगे भाग नहीं चल रहा था इसलिए हम नहीं यहां पर उतारा तो उपर की वार भी आपको रखना तो ऐसे अगर आपको इस तरीके से डिवाड़ेट नहीं करना है तो इजी वेसे भी आप यहां पर सोच सकते हो कि 920 है तो उसका 3 3 से किस तरीके से हो सकता है लेकिन हम इस तरीके से करते हैं तो देखे 3 3 को 6 6 3 18 हो गए तो यहां पर 20 में से 18 जाएंगे तो दो रहेंगे कितना भी कर लो उन लोगों को इन दोनों को आप अलग नहीं कर पाएंगे यह जो फॉर्मिला है वो ऐसे ही चलता रहेगा 20-18 तो इस तरीके से 20-18 आपको यहां पर ऐसे ही चलता रहेगा तो यहां पर आपका अंसर क्या बन रहा है दोस्तों 306.6 आपको जितने पॉइंट क कि वर चलते हैं और देखते हैं थोड़ा सा रुकिए मैं लैप्टॉप को चार्जिंग लगा लेती हूं कर देखते हैं झाफको याधू को याधको अभी लगोगणा अपको अधिंग, झाधको लीक्त कि वहां, झाधको यादको लोग्फित, याधको जाधको जघएंग, वपको न चले दूस्तों अब आते हैं नेक्स्ट क्रिशन की वार नेक्स्ट क्रिशन देखते हैं तो क्रिशन क्या कर रहा है दिखिए कर दूस्त कि क्षिशन देखिए क्षिशन को पढ़िए अस्पिताल क की तुलना में है रदही गात के रोग्यों की प्रतिसत वृध्दय कितने हैं कि यहांपर ठूडा सा प्रिंट हो गया है यहांपर व्योंखते हम स्थुland अस्पताल कह की तुलना में, अस्पताल गमे तो यहां पर कर दीजिएगा एस्पताल कह की तुलना में अस्पताल गमे रदे घाट के रोगियों के प्रतिसत रुट्दी कितनी है तो यहाँ पर हमें क्या पूचा गया है कि अस्पिताल क की जो रदय गात की रोगी है और अस्पिताल क की जो रदय रोगी है उनकी प्रतिसत रुद्धी की बात की गई अब कि इफुषे में आपको बिताया है। संख्या दी वे उसका क्या करना होगा। यहाँ पर हमें रमकैं को कि संख्या क्या मिल रही रही तो कँ है 320 और की हं है 360 तो इन दुनिधों प्रेणिट दिखा लेंगी तो यहाँ पर 360 माइनस 320 तो कितना मिलेगा 40 डिफरेंस मिल रहा है न तो आप देखिए क्या करना है प्रतिसत वृद्धी निकाल लिए तो हमने पहले डिफरेंस निकाल लिया तो डिफरेंस को लिख दीजे उपर की वार यहाँ पर लिख देती हूँ 40 ओके अब देखिए वृद्धी किसकी तुल्णा में हुई 320 की तुल्णा में बढ़े न 370 हुए तो बढ़े किसकी तुल्णा में बढ़े तो 320 की तुल्णा में बढ़े तो जो छोटी संख्या है उसे आपको लिख दीजे निचे की वार यानि कि 320 को हम लिख देखते हैं निचे की वार इंटू कितने करेंगे 100 अब देखिए जितना कटता है कर दीज barr nacional कट गया और आथ 321 हो गए है न।% ऑपको क्या मिले हंड्रेड अपोन eight मिले हाँ तब आपको क्या करना है तो यहाँ पर हम कर देते so को आंट से भाग कर देते हैं, यहां पर हंड्रेड है, तो चले, आंट एक आंट हो गए, दस में से आंट जाएगे, दो परसे उतालो 0 को, चले, अब देखे, क्या है, आंट दू, सोला, तो यहां पर आपको कितना मिल रहा है, चार, अब देखे, पॉइंट, देखे, यहां पर पॉइंट होता है, तो पॉइंट तक जाएगे, यहां पर आपको बार दिया है, तो आपको यहीं से अंसर मिल रहा है, कि बार पॉइंट, देखे, यहां पर बार कहां पर है, यहां पर कितना है, 13, गलत हो गए, यहां पर 11 है, गलत हो गए, नो है, वो गलत हो गए, तो यही पर आप पंजी 40, 40 में 40 जाएंगे 0 तो यहां पर आपका आंसर बन रहा है 12.5 तो यहां पर आपको दिया हुआ है तो यहां आंसर क्या होगा 12.5 यानि कि वन इस तक करेक्ट आंसर उके चलिए उसके बाद देखते हैं गुर्दा रुगों के उचार के लिए आने वाले रुग होते हैं ओके चलिए यहां पर अस्पिताल कह है और यहां पर अस्पिताल गह है और उसमें भी क्या बताया गया गुर्दा रोगों के बात की गई तो गुर्दा रोग वाले यहां पर है न तो अस्पिताल कह में कितने हैं गुर्दा रोग वाले तो 210 है तो यहां पर अस्प निकालने अनुपायत का मतलब क्या होता है रेश्यो निकालना रेश्यो कैसे निकालना होता है कर जेम ग लिख सकते हैं इस तरीके से बिल्कुल भी लिख सकते हैं या तो फिर आप यह लिख सकते हैं का अपॉन ग इस तरीके से भी लिख सकते हैं तो जब भी रेश्यो निकालन देखिए क्या होता है 210 जेयम 630 अब देखिए यहां से 0 से 0 कट गया इसका मतलब इसी तरीके से भाग करना ही होता है तो हम इस तरीके से भी भाग कर सकते तो 23 कितने होंगे 63 तो यहां पर क्या आ गया 1 और यहां पर आ गया यहां पर यह गलत हो गया यह गलत हो गया और यहां पर हमारा वंजम तीन है और यह भी गलत हो गया तो यहां पर तीसरा नंबर का जो आंसर है वो है अब देखते हैं आज का लास्ट क्विशन अस्पिताल क की तुलना में अस्पिताल गह में कूल रोगियों की संख्या में प्रतिसत वृधि कितनी है अब देखिए यहां पर क्या पुछा गया है का अस्पिताल क के जो दर्दी है और अस्पिताल गह के जो दर्दी है उनके बी करने करेंगे आपको याद होगा ना जापने किया सकती चलिये लगा लेते हैं यहां पर आजाएगे 1880 और यहां पर आजाएगे 5040 तो यह हो गए आपके कव और घह के टोटल दर्दियों की संख्या कितना आसान हो गए आपका अब देखे क्या बताया गया है उनके बीच के प्रतिसत रुद्धी निकालनी है तो यहां पर आपको क्या करना पड़ेगा सबसे पहले इन दूनों का डिफरेंस निकालना पड़ेगा है नो तो चलिए निकाल लेते 5040 माइनस 1880 और हमें नीचे क्या रखना है जो भी जिसकी तुलना में व्रुद्धी हुई तो 1880 की तुलना में तो बड़े है नो 5040 जो है वो ज्यादा है 1880 से तो जो भी छोटी संग्या उसे आपको क्या करना है नीचे की वर रखना है हमने यहां पर लख दिया 1880 इंटू 100 यह फॉर्मूला है आपका प्रतिसत रुद्धिक निकालने का चलिए अभी इनका डिफरेंस निकाल लेते तो 0 में से 0 जाएगे 9-9 में से 8 जाएगे तो 1 रह जाएगा और यहां पर आ जाएगे 4 तो 4 में से 1 जाएगे तो 31, 60 आ गए और अपन 1880 इंटू 100 अब देखिए क्या करना है इनको पहले मल्टिप्लाइ कर दीजे 31 साइट को multiply करेंगी तो कितना मिले गए 31 साइट को multiply करेंगी 100 से तो 31,16,000 हमें मिल जाता है चले उसके बाद हमें क्या करना है 1880 से क्या करना है divided करना है तो चले अब यहाँ पर हम उसका क्या करते हैं भाग कर देते हैं तो 31,60,000 और उसको हमें किसे करना है 188 यहाँ पर दीजिए 00 कट जाएगा स्वरी यहाँ पर 00 काट दीजिए तो अभी यहाँ पर यहाँ पर यह 0 कट गया तो यहाँ पर कितने रहते है 31,600 रहे गए और आपको किसे डिवाइडेट करना है 188 यहाँ पर क्या करना है तो यहाँ पर 31 है तो यह तो जादा हो जाएंगे तो अब आपको क्या करना होगा एक से ही से इसे क्या करना होगा मल्टिप्लाय करना होगा तो यहाँ पर एक से मल्टिप्लाय करेंगे तो आपको क्या मिलेगा 181 188 अब देखे इसको हम बात करते है तो यहाँ पर क्या होता है छे में से 8 तो जाने वाले नहीं तो 16 में से 8 जाएगी तो दुस्तों कितने रहेंगे 8 रहेंगे अब देखे यहाँ पर 0 आ गए 1 में से यहां पर हमने क्या किया यहां यहां 6 में से 8 नहीं जा रहे थे इसलिए हमने यहां पर दसक ले लिया था तो देखिए यहां पर भी हम यह करने वाले तो यहां पर 0 बन गए तो यहां पर उपर क्या हो जाएगा 0 में से 8 तो जाने वाले ने इसलिए हमने यहां पर 10 रख दिये 10 में से 8 जाएंगे तो 2 रहेंगे और यहां पर 2 रहेंगे 2 में से 1 जाएंगे तो 128 रहा आप देखें 188 तो जादा है 128 क्या है काम है तो अब हमें क्या करना होगा उपर से एक 0 को उतार लेना है हमने उतार लिया एक 0 को चले अब देखते हैं 18 को कितने से आप गुना कर सकते हैं कि ताकि आपको आंसर मिल सकता है 128 तो आप खुद ही सोच सकते हैं कि 18 को अगर आप 18 की बात करते हैं पीछे वाले 8 के भी बात नहीं कर रहें 18 को आप कितने से मल्टिप्लाइ कर सकते हैं तो देखें यहां पर अगर हम भात करते हैं 18 कर देते तो आप पंचे 40 यहां पर 4 और 90 आ गए यहां पर है ना तो फिर अब देखिए 18 को हम क्या करेंगे 6 से इंटू कर देते अगर ऐसा नह प्रेख लिए आपको 5 या 6 से गुना कर देना चाहिए तो देखें यहां पर हम कर लेते हैं पांच से पहले मल्टिप्लाइ करते हैं तो आट पंचे 40 यहां पर 4 आट पंचे 40 44 44 यहां पर 4 5 15 और 5 4 कितने हुए नो तो यहां पर हम क्या मिला 940 मिला है ना तो अभी हमें आग लेते तो आट चंग 48 यहां पर 4 आ गए 8 6 48 48 42 यहां पर 2 आ गए और यहां पर 5 आ गए यानि कि 1 इंटू 6 तो 6 होंगे 6 प्लस 5 कितने होंगे 11 तो यहां पर 1188 28 आ गए है ना तो 1128 आ गए है अब दोस्तों अब यहां पर क्या है 1280 है तो आगे अगर आप 188 को साथ से मल्टि आगे ना तो नर्मल यहां पर दिमाग लगाई है और यहां से आप क्या करेंगे 6 से इसे इंटू कर देंगे चले तो 188 इंटू 6 तो इसका हमें क्या मिला 1128 मिला अब देखिए यहां पर 10 में से 8 जाएंगे 2 यहां पर 7 में से 2 जाएंगे 5 यहां पर 2 में से 1 जाएंगे तो एक और यहां पर एक में से एक जायत जिरू, ओके, चलो, यह complete होगा, आप देखे, 152 है, तो यह 188 से कम है, उपर से उतालो, भी जिरू बचाये, उससे यहां पर निचे उतालो, अब देखे क्या है, तो यहां पर से आपका अंसर बन रहा है, यहां पर 16 आ गया है, तो यहां दो, यहां पर 141 से यह काड़ लो, यहां पर 145 से यह काड़ लो, अगर यहां पर 168 है, तो यह आपका अंसर करेक्ट होगा, अगर मान लेजे, यहां पर सूला है, तो यहां पर कहीं भी सूला है, तो आपको आगी कैल्कुलेशन करने की जरूरत होगी, वर्ना आपको नहीं तो दिखें यहां पर हम कर देते हैं यहां पर हमने 188 को in two 8 से अगर करते हैं यहां के रिपाम करते हैं तो 8 से बैश्यां जाएगा 84 8 यहां पर 4 6 8 8 64 6 7 0 औरzing है 7 यह पर 58 7 15 ओकी तो 15 404 यहां पर मिल जाता है तो यहां पर आपको 168 वैसे भी मिल जाता है लेकिन ज़्यादा कैलकुलेशन करके अपना टाइम वेस्ट नहीं करना है और यह से ही इजी वेसे आपको क्या करना है अंसर को डूंड लेना है ओके आई होप आपको यहां पर अंसर में कैसे लाया जाता उसके बारे में अच्छे सो समझ में आ गया होगा चले दोस्तो आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजी अपने दोस्तों को भी शेर कर दीजीगा चले आज के लिए इतना ही थेंकी सो मच